क्या आपके घर में चोटे पपीज हैं और आप उनको सेल नहीं कर पा रहे हो या फिर ब्रीड के अकोल्डिंग जो जैन्वन प्राइस होना चाहिए उतना प्राइस आप लोगों को नहीं मिल पा रहा है काफी कम प्राइस में आप लोगों को पपीज जो हैं वो देने पड़ या फिर क्या आप इस डोग ब्रीडिंग की लाइन में नए हैं और आपका किसी दूसरे ब्रीडर या फिर ट्रेडर के साथ कोई कोंटेक्ट नहीं है जिसकी वज़े से आपको पपीज जो है वो सेल करने में काफी समश्याएं आ रही हैं अगर आपको इन में से कोई भी अश्याओं का जो सोलूशन है वो मिल जाएगा दोस्तो मैं राजीव वेलकम करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल डोगी शोगी पर और वीडियो शुरू होने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो भी पपीज या फिर डोग इस वीडियो में शोग किये रहती हैं तो चले शुरू करते हैं कुछ लोग जो नए है इस वर्क में या फिर जिनके घर में एक दो फीमेल हैं और उनके पपीज हुए हुए हैं उनके किसी ट्रेडर या फिर ब्रीडर के साथ कोई कॉंटेक्ट नहीं हैं तो उनको पपीज को सेल करने में काफी समश्या जो एक breed का genuine price होना चाहिए उनकी quality के according वो उनको नहीं मिल पाता है और कुछ cases में तो ऐसा भी देखा गया है कि भी सही से customer या फिर buyer या फिर adoption के लिए कोई नए मिल पाने के कारण उन puppies को कई बारे street में भी छोड़ दिया जाता है और इतने कम price में या फिर free में दे दिया जाता है कि free में दी हुई चीज के आप समझ सकते हो कि mostly care नहीं होती है free वाले चीज को free के according ही लोग रखते हैं कुछ ही लोग ऐसे हैं जो free में मिली हुई चीज को भी काफी care के साथ रखते है इस समस्या का solution पाने के लिए ही कुछ समय पहले अपने channel डोगी शोगी की जो है शुरुवात हुई थी और बहुत सारे puppies और dogs जो हैं वो इस channel के थ्रिव काफी अच्छे घरों में जा चुके हैं और काफी अच्छी जो हमकी care हो रही है और बहुत सारे जो friends की भी जो ये problem थी वो solve हो गई है तो अपने channel डोगी शोगी के उपर आप लोग add post करवा सकते हो यहाँ पर जो direct seller का contact number है वो viewers तक पहुंचाया जाता है किसी तरीके की बीच में ये broking नहीं होती है कि भई अगर तेरा एक बच्चा sale हो गया तो 500,000, 1500 रुपे मुझे देने पड़ेंगे ऐसा कुछ नहीं है जिसकी वज़े से जो purchase करने वाले लोग हैं वो direct seller के पास contact कर पाते हैं अब बात ये आती है कि जो add है वो post होगी कैसे इसके लिए ये जो आपको screen पर मेरा number show हो रहा है ये मेरा whatsapp number है और इस पर सिर्फ और सिर्फ whatsapp reply ही होता है इस number पर आप मेरे पास अपने puppies की complete details के साथ message कर सकते हो अगर आपके पास puppies के mother और father भी available है mother तो mostly cases में available हो जाती है father की photo या फिर video available हो जाती है mating photo या फिर video available हो जाती है वो भी आप मेरे पास whatsapp पर message कीजिए और एक वीडियो में ही complete आप कोशिश कीजिए कि भी puppies की mother और बच्चे इकटे हो वीडियो जो आपको मेरे पास भेजनी है वो कम से कम इतनी तो भेजनी है कि भई उन सभी को combine करने के बाद 3-4 minute की video तो कम से कम बन जाए और वीडियो जो आपको मेरे पास भेजनी है वो wide angle में भेजनी है wide angle से मेरा मतलब है कि आपको phone को टेढ़ा करकर video बनानी है जैसा कि आपको screen पर show भी हो रहा है phone को सीधा करकर अगर आप video बनाते हो तो वो angle YouTube के लिए ठीक नहीं है और उससे समश्या क्या आती है कि video जो है वो half screen पर ही show होती है आधी screen पर आती है video और आधी screen पर black आ जाता है आपके पास जो puppies है वो अच्छी quality के होने चाहिए pure breed होने चाहिए बस यही हमारी conditions है all over India में कहीं भी आप हो मेरे इस whatsapp नंबर के थिर्व आप लोग जो है ad post करवा सकते हो direct आपका नंबर viewers तक पहुचा दिया जाएगा channel पर आप किस तरीके से ad post करवा सकते हो उसकी information जो है वो मैंने आप logo को दे दी है अगर आपको ऐसी कोई समश्या है आपके पपीज से लहीं हो पा रहे है या फिर आपके पास quality अच्छी है और आपको genuine price नहीं मिल पा रहा है तो आप मेरे पास जल्दी से जल्दी ad post करवाने के लिए contact कर सकते हो वीडियो को last तक देखने के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद अच्छी लगी हो तो like जरूर करें आपका कोई question है तो आप comment box में पूछ सकते हो और चैनल को subscribe करके bell icon को प्रेश जरूर करना है आप लोगों को ताकि अगर future में कोई भी नई वीडियो पोस्ट हो तो उसकी notification जो है वो सबसे पहले आपकी पास आए आप subscribe तो कर देते हो लेकिन bell icon को प्रेश नहीं करते हो इस चीज का भी आप जरूर ध्यान रखें धन्यवाद